सम्पदा न्यूज़ में आपका स्वागत। हमें एक पुस्तक मिली है श्री मोतीबीए के संकलन से, तेग अली और काशिका। ये जो हम आपको प्रस्तुत कर रहे हैं इस पर आधारित है। तेग अली एक बहुत ही मशहूर नाम है और काशिका क्या है, अब इन संदर्भों में हम सबसे पहले इसकी भूमिका पर ही चल रहे हैं। आपसे बता दें कि वाराणसी या बनारस में बोली जाने वाली भाषा कुछ दिनों में बाद जो है ये काशिका कही जाने लगी थी और भाषा विज्ञान का अनुशीलन करने वाले लोग विद्वान जो है इसकी तीन शाखाएं स्वीकार करके इसका नाम नाम जो है कर्ण मल्लिका, बल्लिका और काशिका किया। गोरखपुर जनपद में के एक भाग में गौतम बुद्ध के समय में जो कि पावापुर कहलाता था, जो मल्लगढ़ का निवास था, उन मल उन्हीं मल्लों के नाम पर गोरखपुर की बोली को मल्लिका कहा गया है। बलिया जनपद में बोली जाने वाली भाषा को बल्लिका कहा गया और ब्रजी में पिंगल और राजस्थानी का डिंगल ऐसा नामकरण हुआ। काशिका का साहित्य मुख्यतः पदात्मक है और पदों की पांच मुख्य विधाएं मिलती हैं। ये पांचों विधाएं हैं भजन, कजली, चैती, बिरहा और गजल। इसमें भजन रामानंद और कबीर जैसे संतों की देन है। कजली का संबंध मूलतः शिव शक्ति उपासना से रहा है। चैती है उन्नायक वैष्णवों के की भाषा और बिरहा जो है आभीर की की देन है और गजल जो है तेग अली जैसे मुसलमानों की। परंतु सोहर अवधि प्रभावित है और होली ब्रज भाषा से प्रभावित है। आप बता दें, भक्ति के भाव से किया जाने वाला भगवान का गुण का अनुवादन ही भजन है। अब यह भक्ति चाहे सगुणवाद में हो या निर्गुणवाद में हो, कजली का मूल शक्ति पूजा में प्रतीत होता है। काशी और मिर्जापुर कजली के लिए प्रसिद्ध रहे हैं। इन दोनों ही स्थान ये शक्तिपीठ हैं। जिन जिस समय ये कजली रची गई होगी उस समय वाराणसी और मिर्जापुर एक ही जनपद रहे होंगे। कजली का संबंध तीज से है और तीज का संबंध हरतालिका व्रत से है और इस व्रत उपासना का संबंध गौरी से है। आपसे हम बता दें कि एक शब्द आता है इधर भोजपुरी में, सांवर गोरिया। यह शब्द बिगड़ा हुआ रूप है, सांवर नहीं है बल्कि श्यामा है और गोरिया में गौरी है। श्यामा और गौरी ये दोनों नाम देवियों के नाम हैं और यह जो है किसी और भाव में यह इस गाने में और इन रचनाओं में प्रस्तुत किया जाता है। ये दोनों देवी के नाम हैं और अनुमान है कि कजली का संबंध शक्ति की उपासना से था। इस हम बात तेग अली जी की कर रहे हैं। आपसे बता दें कि जैसे हिंदी वाले स्वर्गीय रामकृष्ण वर्मा को भूल गए हैं, वैसे ही काशी वासी उस्ताद तेग अली को भूल गए हैं। परंतु अपने जीवन काल में तेग अली काफ़ी प्रसिद्ध थे। उस्ताद तेग अली का आवास काशी के दो मोहल्लों में बताया जाता था है और यह जो है एक तेलिया नाला और दूसरा बदऊ। सच तो यही है कि काशी में तेग अली का नाम काफ़ी रोशन रहा है। तेग अली जी एक ऐसे कवि हम कह सकते हैं रहे हैं जिन्होंने गज़ल का प्रारंभिक चरण, जैसे पहले जब गज़ल यहाँ प्रारंभ हुआ था तो उस समय जो है इनका जो है विशेष रूप से योगदान रहा है। गज़ल मुख्यतः हुस्न और इश्क का गीत माना जाता है। इसकी जन्मभूमि अरब और विकास भूमि फारस है। गीत की यह विधा मुसलमानों के साथ भारत आई। आरंभ में तो यह वहाँ यहाँ भी गज़लें फारसी में ही लिखी जाती रहीं, परंतु चौदहवीं शताब्दी आते आते भारतीय भाषाओं में सर्वप्रथम गज़लों की रचना होने लगी। वली जो सोलह सौ अड़सठ से लेकर के सत्रह सौ चालीस ईस्वी तक इनका नाम आता है, उर्दू के प्रथम कवि कहे जाते हैं। इनकी प्रारंभिक गज़लों की भाषा हिंदी में है। और आपसे बता दें कि भारतेंदु हरिश्चंद्र और उनके पिता गोपाल चंद्र भी गज़ल कहते थे, किंतु उनकी भाषा उर्दू अधिक थी। भारतेंदु हरिश्चंद्र के पिताजी जो है गोपाल चंद्र जी की भाषा जो है उर्दू से काफ़ी प्रभावित थी और श्री जयशंकर प्रसाद जी भी गज़ल वो उन्होंने काफ़ी लिखा है और उनकी भाषा जबकि गज़ल की शुद्ध हिंदी की है। आपको हम एक उदाहरण प्रस्तुत कर दे रहे हैं जयशंकर प्रसाद जी की। यह इंदु नामक रचना से लिया गया है, खंड एक में है और रचना है, आपको हम पढ़ के सुना दे रहे हैं। सरासर भूल करते हैं उन्हें जो प्यार करते हैं, बुराई कर रहे हैं और अस्वीकार करते हैं, न इतना फूलिए तरुवर सुफल कोरी कली लेकर, बिना मकरंद के मधुकर नहीं गुंजार करते हैं। ये रचना जयशंकर प्रसाद जी की है। उनकी रचनाओं में गज़ल भी पाए गए हैं। धीरे धीरे गज़ल की लोकप्रियता बढ़ती गई और संस्कृत, गुजराती, मराठी और बंगला में भी गज़लें लिखी गईं। संस्कृत गज़ल के लेखक श्री गोपाल उपासनी भारतेंदु मंडल के सदस्य थे, उसी तरह जैसे तेग अली जी। इसलिए यदि पंडित गोपाल उपासनी में संस्कृत में गज़लें लिखी तो मियाँ तेग अली ने काशिका में। तेग अली की गज़लों का प्रथम प्रकाशन रामकृष्ण वर्मा ने बदमाश दर्पण नाम से किया था और उसमें कुल तेईस गज़लें थीं। हमारा ये कार्यक्रम सिर्फ इस उद्देश्य से था कि काशिका और तेग अली का क्या संबंध है। फिलहाल ऐसे हम कवियों को और लेखकों को लाते रहेंगे। संपदा न्यूज़ आपका हार्दिक स्वागत करता है। धन्यवाद, नमस्कार।